नमस्कार, आप देख रहे हैं News18 का डिजिटल प्लेटफॉर्म। आपके साथ मैं हूं शिप्रा झा। America में इसी साल नवंबर महीने में राष्ट्रपति के चुनाव होने हैं, जिसमें दो कैंडिडेट आमने सामने हैं। आपको पता है कि आ, उनके सामने कमला हैरिस के सामने डोनाल्ड ट्रंप हैं और दोनों एक दूसरे को कड़ी टक्कर भी दे रहे हैं। आपने अभी तक भारत में हुए चुनाव के बारे में पूरी प्रक्रिया समझी होगी, लेकिन America में किस तरीके से राष्ट्रपति का चुनाव होता है, ये प्रक्रिया हम आपको इस वीडियो में बताने जाने हैं कि कैसे America के लोग अपने लिए प्रेसिडेंट चुनते हैं। America के राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव हर साल नवंबर के पहले सोमवार के बाद आने वाले पहले मंगलवार को होता है। अगला राष्ट्रपति चुनाव 5 नवंबर 2024 को होगा। America के राष्ट्रपति चुनाव से एक साल पहले ही इसकी प्रक्रिया शुरू हो जाती है। America में दो मुख्य राजनीतिक दल डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन हैं, जिनके उम्मीदवार ही चुनावी अभियान की शुरुआत करते हैं और इस अभियान में अलग-अलग दलों के कई उम्मीदवार भाग लेते हैं और पैसा जुटाने के लिए रैली आयोजित करते हैं। इसके बाद डेमोक्रेट और रिपब्लिकन उम्मीदवार टीवी पर बहस भी शुरू करते हैं। बहस के दौरान प्रत्येक उम्मीदवार अपनी नीतियों और अन्य मुद्दों पर अपना बचाव करता है। हाल ही में हमने आपको वो वीडियो भी दिखाया था जिसमें कमला हैरिस और डोनाल्ड ट्रंप एक टीवी बहस में शामिल हुए थे, जहां कमला हैरिस डोनाल्ड ट्रंप पर भारी पड़ती हुई नजर आई थी। उस वक्त जो वहां पर लाइव ऑडियंस उन्हें सुन रहे थे, उनके वोट के आधार पर कमला हैरिस ने उस डिबेट शो में जीत हासिल कर ली थी। अब हम बात करते हैं कि कितने चरण में चुनाव होता है। तो सबसे पहले अगर हम पहले चरण की बात करें, प्राइमरी और कॉकस के दो ऐसे चरण हैं जिससे लोग राज्यों और राजनीतिक दलों को राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार चुनने में मदद करते हैं। इन दोनों का अपना अपना महत्व होता है। कॉकस यह एक ऐसा चरण है जिसमें पार्टी सदस्य चर्चा के बाद वोटिंग करते हैं और सर्वश्रेष्ठ उम्मीदवार का चयन करते हैं। डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन के अलग-अलग उम्मीदवार चुने जाते हैं। इसमें प्रतिनिधियों का चयन करके एक राजनीतिक पार्टी के स्थानीय सदस्यों की एक बैठक होती है। कॉकस में प्रतिनिधि को चुना जाता है। प्राइमरी, दूसरी ओर प्राइमरी में राष्ट्रपति चुनाव से पहले 6 से 9 महीने के अंदर लोग अपने उम्मीदवार को चुनते हैं। इसमें अलग-अलग पार्टी के विभिन्न प्रतिनिधियों में से सबसे अच्छे उम्मीदवार के लिए वोट किया जाता है, जो आम चुनाव में पार्टी का प्रतिनिधित्व करेगा। अधिकांश राज्य प्राइमरी चुनाव आयोजित करते हैं। प्राइमरी मतदाता गुप्त वोटिंग करके अपने पसंदीदा उम्मीदवार का चयन करते हैं। दूसरे चरण में राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनने के लिए प्रतिनिधियों का बहुमत पाना होता है। प्रत्येक पार्टी राष्ट्रपति पद का अंतिम उम्मीदवार चुनने के लिए नेशनल कन्वेंशन आयोजित करती है। इस चरण में प्राइमरी और कॉकस के दौरान चुने गए प्रतिनिधि अपने पसंदीदा उम्मीदवारों का समर्थन करते हैं। सम्मेलन के अंत में प्रत्येक पार्टी से अंतिम राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार का ऐलान होता है। अगर प्राइमरी और कॉकस के दौरान किसी उम्मीदवार को बहुमत नहीं मिलता तो नेशनल कन्वेंशन प्रतिनिधि उम्मीदवार का चयन करते हैं। इस नेशनल कन्वेंशन में राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार अपने लिए एक उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार चुनता है, जो कि उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार होता है। इसके बाद राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार लोगों का समर्थन जीतने के लिए पूरे देश में प्रचार करते हैं।
तीसरे चरण में राष्ट्रपति पद के लिए आम चुनाव में America के हर राज्य के लोग राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के लिए वोट करते हैं। उम्मीदवारों के नाम वोटिंग मशीन पर इस समय तक छप जाते हैं। दूसरी ओर छोटे राजनीतिक दलों और निर्दलियों के पास राष्ट्रीय सम्मेलन की छूट नहीं होती, लेकिन वे पात्रता आवश्यकताओं को पूरा करने के बाद चुनाव में खड़े हो सकते हैं। जब लोग अपना वोट डालते हैं तो वास्तव में वो एक ऐसे ग्रुप के लिए वोट कर रहे होते हैं जिन्हें इलेक्टेड कहा जाता है। राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव लड़ने वाले प्रत्येक उम्मीदवार के पास इलेक्टर का अपना ग्रुप होता है। जब लोग राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए वोट करते हैं तो वो वास्तव में अपने उम्मीदवार के पसंदीदा इलेक्टर को चुन लेते हैं। चौथे चरण में निर्वाचक मंडल यानी कि इलेक्टोरल कॉलेज। America में राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का चुनाव सीधे नागरिकों द्वारा नहीं किया जाता है। इसके बजाय दोनों को इलेक्टोरल कॉलेज नामक प्रक्रिया से चुना जाता है। इलेक्टोरल कॉलेज वो प्रक्रिया है जिसमें प्रत्येक राज्य के निर्वाचित या प्रतिनिधि ये निर्धारित करते हैं कि राष्ट्रपति कौन होगा। प्रत्येक राज्य को उसकी जनसंख्या के आधार पर निर्वाचकों की संख्या दी जाती है। प्रत्येक राज्य की नीति के अनुसार कुल 538 निर्वाचक चुने जाते हैं। प्रत्येक राज्य को कांग्रेस में उसके प्रतिनिधित्व के आधार पर एक निश्चित संख्या में इलेक्टर मिलते हैं। आम चुनाव के बाद निर्वाचक अपने वोट से राष्ट्रपति चुनता है, जिसे 270 वोट मिलते हैं, वो जीत जाता है। यही कारण है कि नवंबर में होने वाले आम चुनाव ये तय नहीं कर पाते हैं कि कौन चुनाव जीता। इसी कारण कई बार उम्मीदवार राष्ट्रपति पद के लिए आम चुनाव के दौरान लोगों द्वारा दिए गए वोटों में बहुमत पाए बिना ही इलेक्टोरल वोटिंग में जीत जाता है और फिर बाद में जनवरी में राष्ट्रपति चुन लिया जाता है। तो यानी कि जिस तरीके से अगर आप देखें तो यहाँ पर सीधे आम चुनाव में America के जो लोग हैं वो हिस्सा नहीं लेते हैं, बल्कि इलेक्टोरल कैंडिडेट के थ्रू उनका इसमें भाग होता है। हालांकि राष्ट्रपति चुनाव को लेकर America में फिलहाल सरगर्मी काफ़ी तेज है और अपने अपने मुद्दों को लेकर दोनों ही कैंडिडेट जनता के बीच जा रहे हैं। बड़े अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहिए News18 Bihar Jharkhand के साथ।